नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? स्वस्थ हो, ठीक हो, मस्त हो? तो आ जाइए जल्दी से सेशन जुड़ जाइए। आज हम पढ़ेंगे यशपाल जी का जीवन परिचय। इन्होंने हमारी पाठ्य पुस्तक में इनके द्वारा रचित एक व्यंग है, बहुत अच्छा व्यंग है, जिसका नाम है लखनवी अंदाज। ठीक है, लेकिन इस सेशन में केवल हम लोग जीवन परिचय के बारे में चर्चा करेंगे यशपाल जी के। तो प्यारे बच्चों, आपसे पूछ लिया जाए यशपाल जी का जीवन, जन्म और मृत्यु कब हुई, तो प्यारे बच्चों ध्यान रखना है आपको ही क्या कि 1903 में इनका जन्म होता है और उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में इनकी मृत्यु हो जाती है। पंजाब के फिरोजपुर छावनी में इनका जन्म होता है। तो याद करो जल्दी से, इनका जन्म होता है 1903, कहाँ? पंजाब के फिरोजपुर छावनी में, और मृत्यु होती है प्यारे बच्चों उन्नीस सौ छिहत्तर में। याद करना है। अब याद करने का तरीका कैसे है, याद ऐसे करोगे, 1903 में जन्म होता है, उन्नीस सौ छिहत्तर में इनकी मृत्यु हो जाती है। पंजाब में इनका जन्म होता है, पंजाब में फिरोजपुर छावनी में इनका क्या हो जाता है प्यारे, फिरोजपुर छावनी में इनका जन्म होता है। देखो याद करना है तो याद कैसे होगा, आप कहते हो याद कर लेता हूँ भूल जाता हूँ, याद करता हूँ भूल जाता हूँ, कैसे भूलोगे भाई? याद करो फिर लिखो, जो छूट गया है फिर उसे याद करो फिर लिखो दोबारा से, कभी लाइफ में नहीं भूलोगे, ध्यान रखना। तो तरीका यह समझ में आ गया, तो चलो आगे चले। प्रारंभिक शिक्षा कांगड़ा में ग्रहण की, करने के बाद लाहौर के नेशनल कॉलेज में उन्होंने बीए किया। पूछा जाएगा यशपाल जी ने प्रारंभिक शिक्षा कहाँ से प्राप्त की, तो कांगड़ा में। और बीए कहाँ से प्राप्त की, कहाँ चले गए? लाहौर के नेशनल कॉलेज से उन्होंने बीए प्राप्त किया, यानी बीए की शिक्षा प्राप्त की, बैचलर। वहाँ उनका परिचय भगत सिंह और सुखदेव से हुआ। पूछा जा सकता है किस कवि की मुलाकात सुखदेव और भगत सिंह क्रांतिकारी वीरों से हुई, तो ध्यान रखना यशपाल जी। कहाँ? लाहौर में। स्वाधीनता संग्राम की क्रांतिकारी धारा से जुड़ाव के कारण वे जेल भी गए हैं। अब तुम बताओ, सुखदेव भगत सिंह जब मिल जाते हैं किसी को तो सीधी सी बात है स्वतंत्रता आंदोलन में कूदेंगे देश को आज़ाद कराने के लिए, और वो जेल भी जाएंगे। अब देखो याद मत करना, याद करना है केवल आप लोगों को ये दो, ये फर्स्ट और सेकंड, ठीक है, ये याद मत करना क्योंकि आपसे नहीं पूछा जाएगा इतना कुछ। ज्ञानदान, तर्क का तूफान, पिंजरे की उड़ान, वादुलिया, फूलों का कुर्ता, इनकी क्या है प्यारे बच्चों कहानी संग्रह जिन रचनाओं के अंतर्गत आते हैं, ध्यान रखना। ज्ञानदान, तर्क का तूफान, पिंजरे की उड़ान, वादुलिया, फूलों का कुर्ता। अब मैंने कहा याद मत करना, इसका मतलब याद नहीं करोगे आप लोग, है ना। और बाई चांस आज तक तो नहीं पूछा गया है जीवन परिचय से, बाई चांस पूछ लिया फूलों का कुर्ता नामक कहानी संग्रह किस कवि का है, फिर क्या करोगे? ज़्यादा समय नहीं लगेगा प्यारे बच्चों, तो आपको याद करना है, ठीक है। उपन्यास देखो झूठा सच बहुत ज़्यादा बहुत ही महत्वपूर्ण उपन्यास है, याद करना है। अमिता है, दिव्या है, पार्टी कामरेड, दादा कामरेड, तेरी मेरी उसकी बात, मैं सॉरी मेरी तेरी उसकी, मेरी तेरी उसकी बात, तीनों आ गए ना, मैं तुम और वो, मेरी तेरी उसकी बात, याद रखना, मेरी तेरी उसकी बात, ठीक है। और झूठा सच तो याद रखना ही है, जो भारत की विभाजनता पर आधारित है।
विभाजन त्रासदी का मार्मिक दस्तावेज है। तो याद करना कैसे है, ऐसे याद करना प्यारे बच्चों। देखो 1903 में जन्म, उन्नीस सौ छिहत्तर मृत्यु। जन्म कहाँ होता है? पंजाब में होता है। पंजाब में कहाँ? फिरोजपुर छावनी में होता है, ठीक है। ये इनकी प्रारंभिक शिक्षा जो होती है प्यारे बच्चों कहाँ होती है बताइए जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में। कांगड़ा में होती है। और बीए इन्होंने कहाँ से प्राप्त की, कहाँ से, किस कॉलेज से? तो लाहौर के नेशनल कॉलेज से। और लाहौर के नेशनल कॉलेज अर्थात लाहौर में इनकी मुलाकात किस किस क्रांतिकारी वीरों से होगी, तो ध्यान रखना, याद रखना है, सुखदेव और भगत सिंह की इनकी मुलाकात वहाँ हो गई। और ऐसे वीर क्रांतिकारियों जब इनकी मुलाकात हो जाती है तो आपको पता है ना क्या होगा, स्वतंत्रता आंदोलन में कूदेंगे देश को आज़ाद कराने के लिए और जेल भी जाना पड़ेगा। वादुलिया, फूलों कुर्ता इनका कहानी संग्रह है। झूठा सच, अमिता दिव्या, पार्टी कामरेड, दादा कामरेड इनका क्या है, उपन्यास है। अब देखिए मैंने कहा था ना बहुत महत्वपूर्ण याद रखना है आप लोगों को। झूठा सच उपन्यास भारत विभाजन की त्रासदी का मार्मिक त्रासदी का मार्मिक बहुत दुख भरा है, बहुत ही मतलब आदमी जो पढ़ता है तो रो पड़ता है। भारत के विभाजन कैसे हुआ, उससे कौन कौन से लोग, कैसे कैसे लोग त्रस्त हुए थे। झूठा सच 1960 ईस्वी में दो भागों में प्रकाशित हुआ था। प्रथम भाग 1960 वतन और देश नाम था, द्वितीय भाग 1960 में हुआ जिसका नाम था देश का भविष्य। यानी कि जो ये झूठा सच उपन्यास है ये 1960 में प्रकाशित हुआ था। कितने भागों में? दो। याद रखना है, पूछा जाएगा, ऐसे पूछा जाएगा कि भारत विभाजन त्रासदी का मार्मिक दस्तावेज निम्नलिखित में से कौन सा उपन्यास है? झूठा सच है। आपसे पूछा जाएगा झूठा सच उपन्यास को कितने भागों में बांटा गया है, तो कितने भागों में? दो भागों में। नंबर एक उन्नीस सौ अट्ठावन प्रकाशित होता है देश और भविष्य के नाम से। नंबर दो प्रकाशित होता है उन्नीस सौ साठ ईस्वी में देश का भविष्य के नाम से प्रकाशित होता है। याद रखना है, लिख लिख के याद करना है। तेरी मेरी, सॉरी मेरी तेरी, तेरी मेरी नहीं, मेरी तेरी उसकी बात 1942 की क्रांति पर आधारित है। भारत छोड़ो आंदोलन जो 1942 में स्टार्ट हुआ था। उनका भाषा की स्वाभाविकता और सजीवता उनकी रचना उनकी रचनागत विशेषता है। यशपाल जी की रचना में आम आदमी सरोकार कवि की उपस्थिति, यानी आम आदमी को उन्होंने नायक बनाया है। ये यथार्थवादी शैली की विशिष्ट रचनाकार है। यथार्थवादी क्या होता है, इन्होंने जैसा देखा है आंखों से वही लिखा है, इसमें अपनी कल्पना, विचारों, भावों का प्रयोग इन्होंने बिल्कुल भी नहीं किया है। सामाजिक विषमता, राजनीतिक पाखंड, रूढ़ियों के खिलाफ उनकी रचनाएं मुखर हैं। जो भी सामाजिक क्षेत्र में किस प्रकार से हमारे एक दूसरे मतभेद हो रहे हैं, किस प्रकार से हम लोग यानी कि हमारे एक दूसरे संबंध घट कैसे रहे हैं, एक दूसरे हम दुश्मन कैसे हो रहे हैं, उनके प्रति, और राजनीति राजनीतिक लोग किस प्रकार से अपना अपना पेट भरने के लिए किस प्रकार के भ्रष्टाचार फैला रहे, पाखंडी हैं ऐसे लोग, और रूढ़ियों के प्रति जो परंपराएं चल रही हैं, रूढ़िवादी परंपराएं चल रही हैं, उनके प्रति भी उन्होंने बहुत अच्छा लिखा है। अब देखिए पाठ का सारांश जो मैंने अभी बताया, लखनवी अंदाज लिखा है, एक व्यंग रूप में लिखा है, यानी कि एक, एक लखनवी नवाब साहब के बारे में इसमें बताया गया है किस प्रकार से लेखक ने सोचा यार ठाला बैठा हूं मैं क्या करूं, चलो कहीं चलते हैं घूमने, कोई रचना विचार में आ जाएगी तो क्यों ना कोई रचना लिखी जाए।
तो वो सोचते हैं चलो ट्रेन में बैठते हैं खिड़की के पास और बाहर का दृश्य देखते हैं, कोई कहानी लिख डालेंगे, कोई काव्य लिख डालेंगे। तो उन्होंने देखा कि सेकंड क्लास का टिकट महंगा है, लेकिन फिर भी वो सेकंड क्लास का टिकट लेते हैं और निर्जन समझकर नी पीछे वाले डब्बे में बैठ जाते हैं। उसमें देखते हैं कि नवाब साहब सफ़ेद कुर्ता पजामा पहने पहले से बैठे हैं, दो खीरे लेके हुए, तो उन्हीं के ऊपर उन्होंने एक व्यंग्य लिख दिया है। व्यंग यह साबित करने के लिए लिखा था कि बिना कथ्य के भी कहानी लिखी जा सकती है। देखो वैसे तो बिना कथ्य के बिना कथ्य के कोई भी कहानी नहीं लिखी जा सकती, लेकिन ये कहानी एक स्वतंत्र पुस्तिका के रूप में पढ़ी जा सकती है, इन्होंने ऐसा कहा है। परंतु एक स्वतंत्र रचना के रूप में इस रचना को पढ़ा जा सकता है। इन्होंने खुद ने कहा है कि बिना कथ्य कोई कहानी नहीं लिखी जा सकती, लेकिन जो मैंने ये व्यंग लिखा है लखनवी अंदाज, इसे एक स्वतंत्र पुस्तिका के रूप में भी आप पढ़ सकते हैं। देखो ये है लखनवी अंदाज में सफ़ेद पोश व्यक्ति नवाब साहब जिसे हम लोग कह सकते हैं, और ये हमारे लेखक हैं यशपाल जी, जो निर्जन समझकर इस डब्बे में आए थे, लेकिन देखा तो यहाँ पहले से एक नवाब साहब बैठे हुए थे। यशपाल का यशपाल उस पतनशील सामंती वर्ग पर कटाक्ष करते हैं जो वास्तविकता से बेखबर एक बनावटी जीवन शैली का आदि है। यानी कि उस दिखावटीपन वर्ग पर इन्होंने कटाक्ष की है जो केवल दिखावे पर जीता है, जो वास्तविक उसे जीवन की कोई ज्ञान नहीं है, किस प्रकार से पृथ्वी पर रह रहे हम लोग, किस प्रकार जिए, किस प्रकार नहीं, उसे कोई भी बिल्कुल भी किसी भी तरह का कोई भी ज्ञान प्राप्त नहीं है। तो उसी पर उन्होंने व्यंग किया है। कहना नहीं होगा कि आज का समय में भी ऐसी परजीवी संस्कृति देखी जा सकती है। हाँ, परजीवी संस्कृति जिसे कहते हैं जो दूसरे पर जीवित रहे, जो दिखावटीपन पर जीवित रहे, जो केवल दिखावटीपन पर जिए, ऐसी संस्कृति हमें यहाँ पे देखी जा सकती है। तो प्यारे बच्चों कैसे याद रखोगे, ऐसे देखो एक बार वापस समझा देता हूँ। 1903 में जन्म होता है, उन्नीस सौ छिहत्तर में मृत्यु हो जाती है। जन्म कहाँ होता है? पंजाब के फिरोजपुर छावनी में होता है। अब मैं यशपाल जी के बारे में और ज़्यादा बताऊं तो ध्यान रखना, ये इनकी जो प्रारंभिक शिक्षा है वो कांगड़ा ज़िले में हुई थी, और जो बीए इन्होंने किया वो लाहौर के नेशनल कॉलेज से इन्होंने प्राप्त किया। और लाहौर के नेशनल कॉलेज में ही इन्हें सुखदेव और भगत सिंह से क्या होगी प्यारे बच्चों, मुलाकात हो गई। ऐसे याद रखना, याद करने का तरीका बता रहा हूँ, वरना मैं पढ़ा चुका हूँ, बाद में समझाने की कोई आवश्यकता नहीं थी मुझे। लेकिन आप कहते हो ना बार बार कि सर हम याद करते हैं बहुत ज़्यादा भूल जाते हैं, कैसे भूलेंगे भी, मैं भी तो आपके सामने पढ़ा हूँ, आपके सामने लिख रहा हूँ। अब कोई चीज़ भूल गए तो उसे वापस देख लीजिए खोल करके, या आपको पीडीएफ तो प्राप्त हो ही जाएगी, adda247 डाउनलोड कर लीजिए, पीडीएफ वहाँ से मिल जाएगी आप लोगों को। ठीक है, ये हो गया। एक झूठा सच उपन्यास है वो याद रखना, झूठा सच उपन्यास, अमिता दिव्या पाठी कामरेड दादा कामरेड, बहुत अच्छे अच्छे उपन्यास हैं, लेकिन ये याद रखना है आपको झूठा सच उपन्यास। ठीक है, हाँ झूठा सच, झूठा सच याद रखना है, जो 1960 में प्रकाशित होता है। कितने भागों में? दो भागों में। प्रथम भाग था वो उन्नीस सौ अट्ठावन में प्रकाशित होता है, देश और भविष्य के नाम से, देश और वतन के नाम से। देख लीजिएगा एक बार, गलती नहीं हो आप लोगों से बिल्कुल भी। वतन और देश के नाम से, किस नाम से? देखो भूल गए थे ना, तो कोई दिक्कत नहीं, उसे याद करो ना दोबारा से। मैंने कहा ना एक बार याद नहीं हो तो दोबारा से लिखो ना उसे। अब अब कभी नहीं बोलोगे आप लोग उसे। क्या नाम था? वतन और देश, वतन और देश। याद करने का तरीका बता रहा हूं भाई, भूल गए, वतन देश था, देश वतन था, तो एक बार देखो ना फिर लिखो उसे, तो फिर वो उसे आप लोग कभी नहीं भूलोगे। तो नंबर दो 1960 में, जिसका नाम था देश का भविष्य, देश का भविष्य, ऐसे याद करना है। झूठा सच उपन्यास था वह भारत विभाजन की त्रासदी का मार्मिक दस्तावेज है, यानी कि भारत विभाजन पर लिखा गया, भारत विभाजन पर लिखा गया सर्वप्रसिद्ध उपन्यास कौन सा है? झूठा सच। झूठा सच उपन्यास के लेखक कौन है? यशपाल जी हैं। तो इस प्रकार से आप लोगों को प्यारे बच्चों याद करना पड़ेगा। अब आप लोगों को निश्चय बैच ज्वाइन करना है तो यहाँ एक कोड दिया हुआ है वाई थ्री टू थ्री, यह कोड यूज कीजिए, निश्चय बैच में ज्वाइन कर लीजिए और आपको मैक्सिमम डिस्काउंट प्राप्त हो जाएगा। ऐसे ही आप लोग हमारा पावरफुल स्पोकन इंग्लिश का बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं, पेड बैच, जो आप लोग Y three two three code use करते हैं तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट प्राप्त होगा। पीडीएफ कहाँ से मिलेगी? ADDA247 ऐप डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ से मिलेगी आप प्यारे बच्चों। अब देख लीजिए आप लोग कहाँ पढ़ रहे हैं, क्लास नाइन्थ एंड टेंथ पढ़ रहे हैं प्यारे बच्चों। ठीक है, लाइक किया, चलो नहीं किया कोई बात नहीं, चलो चलते हैं, देख लेना एक बार। Okay, thank you.